क्या आपके पास भी दो हज़ार के नोट पड़े हैं? तो घबराइए नहीं, आपके पास अभी पूरे चार महीने का वक्त है। इस चिलचिलाती गर्मी में बैंकों में लाइन मत लगाइए, आराम से बैंक जाइए और अपने दो हज़ार रुपए के नोट बैंक खाते में जमा कर दीजिए या फिर बैंक से बदल लाइए। किसी तरह की हड़बड़ी या अफवाह पर ध्यान मत दीजिए, क्योंकि आरबीआई का कहना है किसी भी ग्राहक को परेशानी ना हो, इसके पूरे इंतजाम किए गए हैं। सभी बैंकों में पर्याप्त मात्रा में पाँच सौ, दो सौ और सौ रुपए के नोट मौजूद हैं। तो ऐसा भी नहीं है कि आप जल्दी नहीं पहुंचे तो कैश खत्म हो जाएगा, इसलिए इत्मीनान रखिए, बैंक आपके सभी नोट वापस लेने को तैयार है। बस व्हाट्सएप के फॉरवर्ड मैसेज पर ध्यान कम दें और हम आपको जो बता रहे हैं उस जानकारी को ध्यान से सुनें। हम आपको नोट बदलने की पूरी जानकारी आसान और सरल भाषा में समझा रहे हैं। खबर तो आप जानते ही हैं कि रिजर्व बैंक ने बीते हफ्ते यानी उन्नीस मई को दो हज़ार रुपए का नोट चलन से बाहर करने का ऐलान किया था। देश में दो हज़ार सोलह की नोटबंदी जैसे हालात ना हो, इसलिए आरबीआई ने नोट बदलने के नियम, कानून सब बता दिए हैं ताकि लोगों में किसी तरह का कोई कंफ्यूजन ना हो। फिलहाल नोट बदलने के लिए तीस सितंबर तक का समय दिया गया है। इसके बाद समय बढ़ाया जाएगा या नहीं वो रिजर्व बैंक तय करेगा, लेकिन हमारी समझ में चार महीने का वक्त काफी है। हाँ, अब आपके पास करोड़ों की काली कमाई है तो बात अलग है, उसके लिए दूसरा रास्ता फॉलो करें। खैर, हम आपको बता दें तेईस मई यानी आज से बैंकों में नोट बदलने की प्रक्रिया शुरू हो रही है और ये प्रक्रिया तीस सितंबर तक चलेगी। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास का कहना है कि सभी बैंकों में सारे जरूरी इंतजाम किए गए हैं, इसलिए नोट बदलने के लिए हड़बड़ी ना दिखाएं। अब आप पूछेंगे कि तीस सितंबर के बाद दो हज़ार के नोटों का क्या होगा, तो शक्तिकांत दास जी का कहना है कि तीस सितंबर से दो हज़ार के नोट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे, यानी चलन से बाहर हो जाएंगे। अब आप समझिए बैंक में जाकर नोट कैसे बदलना है। आरबीआई के मुताबिक ग्राहक एक बार में दो हज़ार के दस नोट यानी कुल बीस हजार रुपए बदल सकता है। लेकिन अगर कोई ग्राहक अपने बैंक खाते में दो हज़ार रुपए के नोट जमा करना चाहता है तो इसके लिए मैक्सिमम लिमिट तय नहीं की गई है। हाँ, पचास हजार से ज्यादा के नोट जमा करने पर आपको पैन कार्ड दिखाना होगा। अगर आपका खाता जिस बैंक में है वहां नोट बदलवाते हैं तो किसी भी आईडी की जरूरत नहीं है। आपको किसी भी तरह का फॉर्म नहीं भरना और ना ही आपसे ये पूछा जाएगा कि ये नोट कहाँ से लाए हो। लेकिन ध्यान रहे, एक बार में केवल दस नोट ही बदले जाएंगे। जिस बैंक में आपका खाता नहीं है वहां भी आप बिना किसी कागजी झंझट के नोट बदल सकते हैं।
अगर कोई बैंक आपके नोट बदलने से इनकार करता है तो आप तुरंत इसकी शिकायत भी कर सकते हैं। अब एक सवाल जो सबके मन में है वो ये कि क्या दो हज़ार के नोटों को अब सिर्फ बैंकों में ही बदला जा सकता है या फिर लेन देन में भी उसका इस्तेमाल हो सकता है? तो हम आपको बता देते हैं कि हाँ, तीस सितंबर से पहले तक लेन देन के लिए भी आप दो हज़ार के नोट का इस्तेमाल कर सकते हैं। खैर, दो हज़ार के गुलाबी नोट जल्द ही इतिहास का हिस्सा होंगे। आरबीआई ने क्लीन नोट पॉलिसी के तहत नोटबंदी का फैसला लिया है। इस पॉलिसी के तहत बैंकों के जरिए दो हज़ार रुपए के नोट धीरे धीरे बाजार से वापस लिए जाएंगे। सरकारी आंकड़े बताते हैं कि इस वक्त बाजार में तीन दशमलव छह दो लाख करोड़ रुपए के दो हज़ार के नोट सर्कुलेशन में हैं, लेकिन इनका ट्रांजैक्शन बेहद कम हो रहा है। इसका मतलब है इन नोटों को होल्ड यानी स्टॉक करके रखा गया है। मतलब दो हज़ार के नोट के रूप में काला धन तिजोरियों में बंद है। इसलिए आरबीआई क्लीन नोट पॉलिसी के तहत समय समय पर ऐसे कदम उठाता रहता है।